हेलो स्टूडेंट्स अपना गुर्कुल यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर से आपका स्वागत है डियर स्टूडेंट्स मेरा नाम है लोकिंदर राजायवत और आज से में स्टार्ट करने जा रहे हैं हमारी क्लास टेंट का उडान बेच गुअच उडान बेच में हम सबसे पहले जो चैप्टर कवर करने वाले है वो है सेकिरन नंबर चैप्टर जिसका नाम है पोलिनोमियल पहला वाला चैप्टर हम लोग बात में करेंगे पहले हम लोग second, third, four chapters को कवर करेंगे इसके बाद में हम लोग पहले चैप्टर और matelnा कर चेप्टर की कौन-कौन से टोपिक से उसका एक ओवर्वीू होने वाला है और नेक्स लेक्टर से हम लोग क्या करेंगे रेगुलर आप लोगों के लिए पर डे या फिर एक से दो दिन के अंदर एक लेक्टर अपलोड कर दिया जाएगा जिसकी जो डूरेशन होगी वो होगी चेप्टर के अंदर कितने टोपिक्स मतलब उस लेक्टर में हम लोग कितने टोपिक्स कवर अप करने वाले उसके रिसाब से एक से लेके देट गंटे तक के बीच में उससे छोटा भी कोई लेक्टर हो जकता है तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले हम यह देखते हैं कि इस चेप्टर में हमारे को कौन-कौन से टोपिक्स पढ़ने हैं तो देखो, सबसे पहले तो हम लोग क्या करने वाले हैं, पहले चेप्टर का नाम देख लेते हैं, जो चेप्टर का नाम है वो हमारा Polynomials, तो सबसे पहले Polynomials से डेलेटर हम Basic Definitions को पढ़ेंगे, जो आप लोगों ने 6, 7, 8, 9th क्लास में पढ़ी होगी, वहाँ पे आप से ही आप लोगों को करना स्टार्ट करूंगा, बेसिक्स पर नाइन्थ लेवल के जाके पढ़ा हुआ, उसके बाद में हम 10th लेवल पे जाके स्टार्ट करेंगे, तो समझ लीजे कि शुरू के 2-3 लेक्चर तो आप लोगों का 9th का बेस क्लियर करने में होगा, हमारे बेस क बेसिक स्टार्ट करूंगे उनके कॉंचेप्स को समझना स्टार्ट करेंगे, टो चले इस सुरू करते हैं, जिससे कि आप लोगों को मेंखशे क्या होजा है, बेमराइज हो जाए कि आप लोग बार-बार चीजे में यह यूज करूंगा बीच में तो आप लोगों को प्रोब्लम नहीं हो कि यह क्या यूज कर लिया इसलिए algebraic expectations क्या होते है terms क्या होते है terms भी दो टाइब क्यों होते है like terms क्या होते है का टोपिक होगा जो में हमारा चेप्टर है polynomial इसकी definition क्या है इसके साथ इसको standard form में कैसे लिखा जाते है और इसके उपर एक-दो क्यों जो भी बन सकते हैं वह हम लोग solve करने की process करेंगे इसी के साथ हमारा lecture one lecture one खतम हो जाएगा हमारा टार्गेट यह है कि इस chapter को हम लोग 8 से 10 या फिर 12 lectures के अंबर with questions previous year questions NTSC level के questions NCRT solutions के साथ में finish कर दें फिर हमारा जो second chapter होने वाला है जो होगा degree of polynomials जिसमें हम polynomial की degree का क्या मतलब होता है इसके साथ ताइपस of polynomials different types से कैसे polynomials को categorize करते है मतलब कि एक तो होता है जैसे कि degree के basis पे कितने types से polynomials हो सकते है एक हम पढ़ेंगे terms के basis पे कितने हो सकते एक हम पढ़ेंगे variable के basis पे कितने हो सकते तो यह सारी चीज़ें हम पढ़ने वाले second lecture में तो उस में हम लोग पढ़ने वाले है value of a polynomial क्या होता है zeros of a polynomial जो कि हमारे इस chapter का basic है यहीं से हम लोगों को आगे पढ़ना है क्योंकि zeros of a polynomial का meaning समझ में नहीं आएगा तो linear polynomial के zeros नहीं निकालने आएंगे इसके साथ हमारा चेप्टर लेक्चर नमबर 3 खतम हो जाएगा उसके बाद में हमारे जो लेक्चर नमबर 4 है जो होने वाला है जीरो ओफ linear polynomial जो चीज़े है वह आप लोगों के 9th क्लास में दीवी यह 10th क्लास में केवल इसलिए करवा रहा हूं कि एक idea लग जाए कि हम बादेंगे तो क्वाडिटिक से पहले हमारे को linear polynomial के बारे में थोड़ा सा idea होना चाहिए हो सकता है कि आप लोगों के दो तीन महीने का जो गेप आया है 9th के बीच में उसके बीच में सारी चीज़े भूल चुके हो या फिर 9th में उस तरीके से आप लोगों नहीं पड़ी क क्योंकि बोर्ड का इतना प्रेसर नहीं रहता है तो इसलिए मैं कोशिस करूंगा कि आप लोगों को 9th कूरी कवर अप कर वहाँ और ज्यादा नहीं पड़ा हुआ कि यसे नहीं कि 9th और 10 दोनों का इतना ज्यादा बर्ड़न आप लोगों के लिए उपर आ जाएगा क्याव बेसिक्स को म सीखेंगे एक दो क्यासन जो मनते हैं वहां को सोल करेंगे एक चौल में आपके 10 की बुक में भी दिये हैं लेकिन वह जो इस्टार्टिंग में आपको इंट्रड़क्शन के नाम से थियोरी गीवन होती है वहां पे यह चीज़े लिखी हुई होती है तो इसके इसके साथ ही जो लेक्शर नमबर 5 हमारे होने वाला है वहां ग्राप्स पोलिनोबिल जो बहुत इंपोर्टेंट है एंटी एसके के लेवल से बोड में भी कई बार इसके पूछा जाता है तो हम लोग देखेंगे किस टाइप के बोड में क्यों साथ है किस टाइप के एंट करना सीधा इसके साथ ही हमारा लेक्शा नमबर फोर खतम हो जाएगा लेक्शा नमबर 5 हमारा जे स्टार्क होगा यह जो सबसें इंपोटेंट लेब इस च थैंड़ होगरD पढ़ने वाले कि McCarthy मिमें करने हैं की Unternehmen करने के 2 मेधर सब्र Parece suis कर में विए कि इसके उर्ट कि नीने की को minority व्यवर्मुला की में किया कर सकते हैं यह जि कोई कर तो अब लोगों कर पंदर पर फ्रोंस सोल गर्ने की को सिस्करेंगे जिससे कि आप लोगों करेंगे जितने भी different different type के questions होंगे वो सारे हम यहाँ पे solve कर लेंगे तो आप लोगों को कभी कोई problem नहीं आईगी कि अकर questions का pattern बदल दिया जाए तो जितने possible हो सकते हो सारे हम solve कर लेंगे तो pattern बदलेगा कांसे out of syllabus तो जाएगा नी तो इसलिए हम लोग यहाँ पे बहुत सारे questions solve करेंगे इसे के साथ हमारा lecture number 5 से खतम हो जाएगा फिर lecture number 5 के बाद में हम लोग का जो lecture 6 होगा इसमें हम क्या पढ़ेंगे जैसे हम लोगों ने भी linear polynomial के zeros और coefficients के बाद बीच में relation पढ़ा था जो PYQ आये होए हैं पहले के exams के अंदर वो हम लोग यहाँ पे solve करेंगे इसके बाद में हम next slide पे देखते हैं कि और कौन-कौन से topics हम लोगों को cover up करने हैं उसके बाद में हम लोग lecture number 7 में कौन-कौन से topics देखने वाले हैं वो देखते हैं lecture number 7 हमारा only questions से related होगा जिसमें बहुत सारे questions करेंगे इसके अंदर क्या होगा हम लोग जैसे कि आप लोगों ने पढ़ा होगा Algebraic identities पढ़ा होगा जैसे A plus B का hollow square क्या होता है A square minus B square क्या होता है उससे related बहुत सारे questions बनते हैं उन questions को क्या करेंगे सोल करने की courses करेंगे तो topic क्या होगा हमारा Some useful relations involving Giroj जिसमें Giroj से related वो सारी चीज़े हमारे को करनी पढ़ेगी एक्चल में हम लोग क्या करेंगे वो Giroj जो हम लोग निकालेंगे उनके उपर जिसको Giroj को हम लोग क्या बोलते है Alpha, Beta वगेरा बोलके चलते हैं इनका नाम हमने निकाल दिया है तो ये सारी चीज़े हम लोग इस lecture number 7 में करने वाल है जिसमें क्यावल questions करेंगे 15-20 questions होंगे जिसमें बहुत अच्छे level के questions भी होंगे जिसमें हम लोग courses करेंगे कि जो previous questions जो पूछे हो है वो भी हम लोग आप लोगों को solve करने के लिए इसके अंदर दे जिससे क्या होगा आपको idea लग जाएगा कि एक्चुल में paper में questions आते कैसे हैं ठीक है इसके बाद में हमारा जो topic होगा जैसे हम लोग इने linear equations के लिए sorry linear polynomials के लिए क्या किया था relations पढ़े थे 0 और coefficients के लिए साथ ही हमने क्या पढ़ा फिर quadratic polynomials के लिए क्या पढ़ा relations पढ़े किसके बीच में 0 जोग और coefficients के बीच में similarly उसी तरीके से cubic polynomials भी होते है उनके लिए क्या होगा relation तो वो पढ़ने वाले relations between 0 जैन coefficients of cubic polynomial इसके साथ ही हमारा जो सबसे important topic फिर आएगा जिससे और भी ज्यादा questions बनाए जा सकते हैं और इसमें तीन या पास नंबर में बड़ा question आ सकते हैं वो है division algorithm क्या होता है division algorithm में हम लोग पढ़ने वाले हैं कि एक polynomial को दूसरे polynomial से कैसे डिवाइड किया जाता है इसके अंदर हम लोग 10-12 questions जो PYQ होंगे और जो अच्छे questions आप लोग की book किसे related है जिसमें RD सर्मा होगी होगी या फिर आप लोगों की NCRT होगी उससे हम सोल करने वाले हैं यह हमारा lecture no.9 होगा इसके साथ ही हमारा जो last lecture होगा concept video से related जो last lecture होगा वो lecture no.10 होगा जिसके अंदर हम लोग क्या पढ़ने वाले है remainder theorem और factor theorem एक्चल में remainder theorem और factor theorem आप लोगों के syllabus का part नहीं लेकिन मैंने previous year questions देखे हैं उसके अंदर कई questions ऐसे हैं direct remainder theorem और factor theorem से आप लोगों को solve करने पड़ेंगे तो इसका एक basic idea मैं दूगा आप लोगों को कि उसका meaning समझा दिया उसको apply कैसे करते हैं उसके एक पर 2-3 questions करवा दिये और 2-3 आप लोगों को homework questions के रूपे दे दिये जो आप खुद solve करके देखना कि हमारा result क्या आता है तो वो हमारा lecture नम button होगा इसके साथ हमारी जो concept videos है वो सारे खतम हो जाएंगे उसके बाद में हम लोग क्या करेंगे एक lecture number 11 होगा जिसमें हम 20 से 25 आप लोगों के लिए previous year questions solve कर वाइंगे जिसके अंदर कौन-कौन से जगे से previous year questions हो सकते हैं NTSC से के related जो भी previous year questions आये वह हैं वो हम solve करेंगे CBSE board से related जो भी होगा RBSC राजस्तान board से related जो भी question होगा या other को state board होगा उसमें भी अगर ये वाला topics हैं तो उससे related जितनी भी questions बन सकते हैं वो हम लोग कोसिस करेंगे कि जो अच्य-च्य questions है वो आप लोगों के लिए lecture number 11 में solve करवानी की कोसिस करें इसके साथ ही lecture number 12 के अंदर हम लोग अभ्यास करने बाले हैं यानि कि जितना भी हमने पढ़ा है उसके उपर questions करने बाले questions में क्या होगा आप लोगों के लिए पहले question display किया जाएगा इसके बाद मैं आप लोगों को एक या दो मिनट का पोज करके time रे सकते हो उसको खुद solve करने की कोसिस करो उसके बाद मैं आप लोगों को मैं solution या पर provide करवा दूँगा जिसको हम दो parts में वो करेंगे जिसमें total 50-60 questions को cover up करेंगे जिसमें दोनो parts में हम लोग कोसिस करेंगे कि 25-30 questions आप लोगों के लिए अच्छे-च्य लेवल के जो important questions बनते हैं जो board अकसर उस type के questions पूछता है तो वो questions आप लोगों के लिए solve करवानी की कोसिस करेंगे इसी के साथ फिर हमारा lecture number 2 खतम हो जाएगा कोसिस करते हैं कि यह वाला lecture हमारा 10-12 days में खतम हो जाए उसके बाद में हम आगे के 3rd or 4th lecture को करने के बाद में पहला lecture solve करेंगे तो मेरा आप लोगों से request है कि यह अभी मैंने आप लोगों को overview बताया है chapter का वो आप जो भी आप math की copy बनाने वाले हो ठीक है उसके अंदर क्या करो पहले front page पे लिख लो chapter number 2 डाल के जिससे कि आप लोगो को एक idea रहेगा कि हमारे को कौन-कौन से topic actual में इस chapter में cover up करने है क्योंकि जब भी जैसे मान लो आप लोगों ने पूरा इस chapter को revise कर लिया अच्छे से पढ़ लिया उसके बाद में जैसे final time में जब exam के time पे जाना है तो आप लोगों को पूरे detailing में जाना जैसे कि आप लोगों ने front page पे topic का नाम देखा कि हमारे को क्या पढ़ना है definitions पढ़नी है constant है तो इस definition को क्या करो mind में recall करो अगर mind में recall आप कर पा रहे हैं उसका मतलब है आप लोगों को पूरा chapter आता है तो आप लोगों ने front page पे एक पाद दस मिंट के अंदर क्या किया सारे topics को recall कर लिया तो आप लोगों को page पलतने की जरुवत ने क्योंकि वहाँ क्या होगा तो final exam आप लोगों को देना है उससे पहले आप लोगों के पास में 15 chapters होंगे 15 chapters के एक-एक page को पढ़ने बेट गए तो आप लोग पूरा रिवाईजी नहीं कर पाओगे करनी होगा तो उस पर्टिकुलर टोपिक को जिसमें हमने इस वन इस्टार या टू इस्टार दिया है उसको क्या कर सकते हो आप वहां जाके जहां भी आप लोगों ने वह concept समझ रखा है ठीक है लिख रखा है उस पर आप लोग उसके questions को solve कर सकते हैं उसके उपर major focus उसी पर करना है ठीक है जो basic topics है उसको आप क्या कर सकते हो डाइरेक्टिक कर के आगे बढ़ सकते हो जिससे आप लोगों को फायदा ही होगा कि आप लोग क्या कर सकते हो बड़े पूरे सलेबस का एक short time में revision कर पाओगे इसके साथ ही मेरी आप लोगों से request है कि आप लोगों को यहां notes भी provide करवा दिया जाएंगे जो कि आप लोगों को comment section में या फिर हमारे telegram channel का link आप लोगों को मिल जाएगा उसके अंदर मिल जाएगा इसके साथ ही आप आप लोगों को जाएगी कि आप लोगों का पेपर देना वह तो रिटन पेपर होने वाला कि कि लास्ट यर तो सीबीसी ने दो टाम में एक्जाम लिये थी तो टाम वन के अंदर क्या था MCQ बेश्ट पेपर आया था और स्टाम टू के अंदर थेओरी पेपर आया था तो अब तो CBSC ने वह वाला प्रोविजन भी खतम कर दिया तो आपके वाल एक ही बार पेपर होगा और वो क्या होगा थेओरी पेपर होगा और स्टेट बोड वगेरा में तो वैसे भी थेओरी जिसे कि आगे आने वाले सभी लेक्चर्स के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें तब तक के लिए थेंक्यू